Hello friends everyone welcome to my channel Tanya backyard plant. So friend कितने दिनों बाद आज बारिश बंद हुई है और हल्की सी धूप निकली है। बार तो पौधों की मिट्टी सूखने का नाम ही नहीं ले रही है, जैसे ही सूख पाती है तो फिर बारिश हो जाती है। खैर कोई बात नहीं, बारिश तो पौधों के लिए अच्छी है और पौधे देखिए कितने ग्रीन और कितने हेल्दी हो गए हैं। और आज हम बात करेंगे सुंदर से प्लांट के बारे में। सेंचेजिया नाम है इसका और आप खुद ही देख सकते हैं कितना सुंदर सा ये प्लांट है। ये प्लांट मेरे पास काफ़ी सालों से है और मैंने इस बार इसकी बहुत सारी कटिंग भी की थी और आसपास सभी को दे दी क्योंकि ये प्लांट बहुत बड़ा हो गया था और बहुत फैल गया था और बालकनी में इतना स्पेस भी नहीं था। ये बहुत बड़ा प्लांट हो जाता है अगर हम इसके ऊपर से कटिंग ना करें तो। और आप देख रहे हैं इसमें दो कलर होते हैं और जिस पौधे में दो कलर होते हैं, दो कलर का शेड होता है, हमेशा वो प्लांट्स कम लाइट में ही रखें, नहीं तो धूप में जो उसके टू शेड्स होते हैं वो ब्राइट हो जाते हैं और ये ग्रीन हो जाता है, बिल्कुल ऐसा लगेगा जैसे कि अमरूद का पौधा हो। संचेजिया जो प्लांट होता है, देखो दो शेड में ही अच्छा लगता है, अगर ये कलर ही चला जाएगा तो इस पौधे का मतलब ही क्या है, बस पौधा ही कहलाएगा। देखिए कितना सुंदर लग रहा है, येलो लाइनिंग है। वैसे तो ग्रीन लाइनिंगें होती हैं लेकिन ग्रीन में येलो लाइनिंग है तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है। ऐसे प्लांट्स को ना ब्राइट लाइट में रखना चाहिए तो जो उस पर लाइनें और उसकी शाइन और उसकी जो ग्रोथ है ना वो ब्राइट लाइट में ही अच्छे से चल पाती है। और संचेजिया जैसे प्लांट जितनी भी वैरायटी में होते हैं सभी में फंगस लगने का डर होता है, इसीलिए तो इनकी सॉइल मिक्स जो होती है बहुत सॉफ्ट और बहुत ड्राई होती है। और ये देखिए बारिश के कारण मिट्टी भी नहीं सूख पा रही थी तो इस वजह से इस तरह के प्लांट में फंगस लग जाती है। तो जो इसकी आप ये नोक देख रहे हैं ऊपर की, जहाँ सॉफ्ट लीफ न्यू निकलती है वहीं फंगस लगती है और पूरा प्लांट ख़राब होने लगता है। ये अब बात करते हैं इस प्लांट के लिए सॉइल मिक्स कैसा होना चाहिए। तो यहाँ पर आपको 20 परसेंट सैंड लेना है, 20 परसेंट ही आपको मिट्टी लेनी है। ये दोनों चीज़ आपको बराबर मात्रा में लेनी है। और 5 परसेंट आपको जो भी आप खाद यूज करते हैं वो 10 परसेंट लेना है। और नीम खली इस प्लांट में आपको ज़रूर डालनी है, एक से डेढ़ मुट्ठी भी डाल सकते हैं क्योंकि इस तरह के प्लांट में फंगस बहुत जल्दी लगती है। अगर इस तरह के प्लांट पर आपके फंगस लगी हुई है या किसी तरह का कीड़ा भी लगा हुआ है तो आप दो हरी मिर्च और कुछ नीम की पत्तियां और अगर आपके घर में लहसुन है तो उसको पीस कर आप उसका अर्क निकाल कर पानी में मिक्स करके स्प्रे कर दें। फिर देखना आपके कोई भी प्लांट है, फ्लावरिंग वाला है, कोई भी किसी पर भी फंगस लगी हुई है अगर गुड़हल का भी है तो उस पर दो तीन बार स्प्रे कर दीजिए तो फंगस और जो कीड़े वगैरह लगे हुए होंगे, चींटियाँ, सब निकल जाएँगे। और ये जो प्लांट है, इसको पानी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है, कम से कम इसको पानी चाहिए। और वैसे भी मैं मनी प्लांट की तरह ऊपर से ही स्प्रे करती हूँ, क्योंकि इसकी लीफ पर डस्ट जम जाती है तो वो भी साफ़ हो जाती है और जो थोड़ा बहुत पानी इसके अंदर जाता है, बस वही काफ़ी है, इसको ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। बात करें इस प्लांट की सनलाइट की तो सनलाइट इसको कम से कम चाहिए और अगर आपने किसी ऐसी जगह भी रखा हुआ है जहाँ खिड़की दरवाज़ा हो तो बस उतनी ही लाइट हवा इसके लिए काफ़ी है। अगर आपने इसे गार्डन में रखा हुआ है, वहाँ पर तेज़ धूप आती है तो बस आपको इतना करना है कि जो बड़े पौधे होते हैं उनके बीच में या उनके नीचे रख दीजिए तो ये प्लांट बहुत अच्छे से चलता है। और इस प्लांट को कहीं अकेला नहीं रखना है, ये मुरझा जाता है और ख़राब हो जाता है, मायूस हो जाता है। इस प्लांट का मन भी इस बहुत सारे प्लांट के बीच में ही लगता है। अब बात करें इस प्लांट को कटिंग से भी आप ग्रो कर सकते हैं। इसकी चार से पाँच इंच की कटिंग आप ले लें और उसे कहीं भी सॉफ्ट मिट्टी में लगाएँ। और पानी का खासकर ध्यान रखें कि कटिंग को ज़्यादा पानी नहीं देना है हल्का फुल्का सा ही पानी दें। और वो कटिंग जब ग्रो करेगी तो ऐसे ही प्लांट आपके गार्डन में बहुत सारे हो जाएँगे।
आप खुद देख
देख सकते हैं, तभी तो आपको ये हल्का सा प्लांट लग रहा है क्योंकि मैंने इसमें से बहुत सारी कटिंग निकाली है और बहुत सारे प्लांट तैयार किए हैं। वो कटिंग मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊँगी जो कि बहुत अच्छे से चल रही हैं।
कि।
और ये देखिए, जब मैंने इसकी ऊपर से कटिंग की थी तो नीचे से देखिए कितनी सारी ब्रांच इसमें से न्यू निकली हैं। और एक और बात बताती हूँ इस प्लांट के लिए, अगर आपको टोपियारी बनानी है तो ऊपर से कटिंग करते रहें और नीचे से इस तरह से न्यू प्लांट निकलते रहेंगे। तो आपका जो पॉट है भरा भी हो जाएगा और बुसी हो जाएगा तो बहुत सुंदर लगता है वो प्लांट भी। ये भी सेम ऐसा ही था, लेकिन मैंने इसमें से बहुत सारी कटिंग निकाली थी। प्लांट की सेंचेजिया की मैं भी टोपियारी बना रही हूँ, लेकिन आपको वो अभी देखने के लिए नहीं मिलेगी और नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं अपनी sanchezia की टोपियारी दिखाऊँगी। Okay friends, bye.